Welcome to your YouTube channel Captain P Kumar. आज जो मैं बात करूंगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। You know I am very impressed from you guys कि जो आपके सवाल होते हैं वो बड़े ही आई मीन इम्पॉर्टेंट होते हैं, जिसके बारे में हम सबको PILOT बनने से पहले जानना ही चाहिए। इसलिए मुझे मज़ा आता है कि उसका मैं जवाब दूं आपको, आप तक मेरी आवाज़ पहुंचाऊं। जैसे आज का जो आपका सवाल है कि Cessna 152 और Cessna 172 में क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि इनिशियली आपकी जो ट्रेनिंग होती है इन्हीं दो एयरक्राफ्ट पर होती है, तो इसका डिफरेंस जानना, इसके बारे में कम से कम आपने जो क्यूरियोसिटी दिखाई है उसी से ये पता पड़ता है कि आप कितने सीरियस हो जो भी काम अप, अपना करने के लिए जा रहे हो या आप PILOT ट्रेनिंग के बारे में सोच रहे हो। सो आई रियली अप्रिशिएट कि आप इतने इस लेवल, मैं नहीं इतने इस लेवल तक सोच पाता था जब मैंने अपनी PILOT ट्रेनिंग करी थी। आज यूट्यूब का माध्यम समझ लो या आर्टिकल समझ लो, तो this is very nice, you should be aware कि जो भी आप करने जा रहे हो। Cessna 152 भी सिंगल इंजन है, Cessna 172 भी सिंगल इंजन है। अब मैं इसकी बताता हूं, जो सेसना फैमिली शुरू होती है ये आपकी Cessna 150 से शुरू होती है। तो सबसे पुराना जो सेसना हुआ करता था, Cessna is very famous to make आपके जो ट्रेनिंग के एयरक्राफ्ट्स होते हैं। तो Cessna 150 भी सेसना का है, 152 भी का उसी का ही है, 172 भी उसी का ही है। तो 150 मतलब क्या है कि जैसे हवा हल्की सी भी लगेगी तो वो हवा के हिसाब से पत्ते की तरह हिल जाता था, स्टेबल नहीं था, बहुत ज्यादा अनस्टेबल रहता था। उसके बाद फिर इन्होंने उसका थोड़ा सा अपग्रेडेड वर्जन किया तो 152 लेकर के आए। आज की तारीख में आपको 150 कहीं भी नहीं मिलेगा, पूरे तरीके से वो हट चुके हैं। अब वही दौर 152 का चल रहा है। अब पूरे तरीके से तो नहीं हटे, लेकिन 90% जगह पर अब आपको 152 नए नहीं आ रहे हैं, नए आना वो बंद हो चुके हैं। तो अब धीरे धीरे जो ट्रेनिंग पैटर्न है 152 से 172 की तरफ शिफ्ट हो रहा है। अब वो शिफ्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि 152 पर आपकी ट्रेनिंग सस्ती पड़ती है। 152 पर मान लीजिए आपका एक घंटे का 12,000 लग रहा है, तो 172 पर 15,000 लग रहा है। अगेन मैं अभी आज की कॉस्ट नहीं बता रहा हूं, मैंने जस्ट कंपेयर करने के लिए बताया है। आज अगर हम देखें तो 15,000 से कहीं भी 152 कम नहीं है, और उसके बाद फिर आप चले जाइए 18,000। ओवरऑल 152 एंड 172 में सेसना की दो दोनों एयरक्राफ्ट हैं, आपस में 1000 या 2000 का फर्क शुरू से ही रहा है।
अब मेजर डिफरेंस की बात करें, 152 आपका टू सीटर एयरक्राफ्ट है, 172 आपका फोर सीटर एयरक्राफ्ट है। तो 152 का आप सिर्फ ट्रेनिंग के लिए ही यूज कर सकते हैं, लेकिन 172 का आप अदर देन ट्रेनिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। आप अपनी फैमिली को ले, आ, साथ ले जाके घुमाने ले जा सकते हैं, फेरी फ्लाइट करा सकते हैं, आप और दो लोगों को बिठा के या तीन लोगों को बिठा करके उनको बहुत सारे लाइक फ्लावर्स ड्रॉपिंग भी हो जाती है, बहुत सारी चीज़ों में ये मल्टीपर्पज़ 172 यूज हो सकता है। इसलिए अब धीरे धीरे 152 हटना शुरू हो गए हैं और सारे जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हैं वो 172 पर ज़्यादा फोकस करते हैं और नए भी वही बन रहे हैं, 172 ही बन रहे हैं। मैं एक और चीज़ बता दूं कि आप सिंगल इंजन की ट्रेनिंग Cessna 152 पर करो, 172 पर करो या किसी और एयरक्राफ्ट पर करो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो रिक्वायरमेंट है वो सिंगल इंजन के घंटे की है, एयरक्राफ्ट की नहीं है। तो आप अगर सस्ते से सस्ते एयरक्राफ्ट पर करते हैं तो भी वही काउंट होगा और महंगे से महंगे सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट पर अपनी ट्रेनिंग करते हैं तो सीपीएल के लिए तो वही घंटे काउंट होंगे, उससे आपको कुछ भी अलग से बेनिफिट नहीं मिलेगा। वो आपका एक पर्सनल एक्सपीरियंस जरूर एनहेंस हो रहा है अगर आप अपग्रेडेड वर्जन के एयरक्राफ्ट पर ट्रेनिंग कर रहे हैं। अब बात आती है कि कन्वेंशनल, कन्वेंशनल से आप शुरू कर सकते हैं, लेकिन जब भी आप सीपीएल पूरा करने जा रहे हो उससे पहले आपको अगर ग्लास कॉकपिट का एक्सपीरियंस है Cessna 172 का, तो वो आपके आगे जाके काफी यू नो हेल्प करता है, क्योंकि जो भी जेट इंजन है वो सारे ग्लास कॉकपिट हैं, एक ही स्क्रीन पर आपको सब कुछ दिखता है। तो अगर 10-15 घंटे भी आपको लास्ट में एक्सपीरियंस मिल जाता है इस चीज़ का, तो आगे की चीज़ें आपको ईजी लगने लगती हैं और आसानी से एयरबस बोइंग एटीआर के बारे में आपको समझ में आ जाता है। तो ये एक एड ऑन है जो मैंने बताना चाहा है आपको। सो आई होप मैंने आपके सवाल का जवाब दे दिया है, लेकिन फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरे से इंस्टा पे जुड़ सकते हैं। I would be more than happy to help you. Thank you so much. Your Captain P Kumar.